मनुष को मै के घमंड की मदिरा पिला कर मधोश करने वाला पाखंडी केवल मन है उसके हाथों में मोह उमाया का जाल है जिसे वो मनुष की कामनाओं पर डालता रहता है और उसे अपने वश में करता रहता है यह मन शरीर से भी मोह करता है अपनी खुशियों से भी मोह करता है और अपने दुखों से भी खुशियों में खुशियों से भरे गीद गाता है तो दुख में दुख भरे गीद कुन गुनाता है अपने दुक में दूसरों को शामिल करके उसे खुशी होती है किसी भी प्राणी को उसका मन जीवन के अंत तक अपने जाल से निकलने नहीं देता रसी में बांद कर उसे तरह तरह के नाच नचवाता रहता है वो जीव को इतनी फुर्सत भी नहीं देता कि वो अपने अंतर में ज्ञाग कर अपनी आत्मा को पहचाने और आत्मा के अंदल जिस परमात्मा का प्रकाश है उस परमात्मा का साक्षातकार करें हे पार्थ प्राणी के लिए आवश्यक है कि प्राणी अपने मन को काबू में करके अपने अंतर में ज्ञाग कर आत्मा को देखें तब उस आत्मा के अंदर उसे परमात्मा का प्रकाश इस पस्ट दिखाई देगा उसी को परमात्मा का साक्षातकार कहते हैं तुम तो कहते हो कि अपने अंतर में ज्ञाग कर आत्मा को और उस आत्मा में प्रकाशित परमात्मा को पहचाने अर्थात आत्मा से अलग कोई और है जो आत्मा को पहचानेगा ये किसको कह रहे हो कि आत्मा को पहचाने कौन प्राणी को बहुत नाचना चाता है फिर वह आत्मा और प्रमात्मा क्यों ले जाएगा तुमने ठीक प्रेश्न कि आरजुन उसका उत्तर यह है कि जब तक तुम अपने आपको मन और विश्यों के आधीम रहने दोगे तब तक वो तुम्हें नाचना चाता रहेगा हे पार्थ मनुश का शरीर एक रत की भाती है उस रत के जो घोड़े हैं उन्हें मनुश की इंद्रियां समझो जैसे आख नाख कान कि मुख कि जीवा आदि कि उन्हें इंद्रियों को गोड़ों को जो सार्थी चलाता है वो सार्थी ही मन है कि और उस रत में बैठा हुआ जो उस रत का स्वामी है वही आत्मा है मनुश के इंद्रियां अपने विश्यों की और आकर्षित होती रहती हैं और उसका मन इंद्रियों को उनके विश्यों की और ही दोड़ाता रहता है ये कभी तक हो सकता है जब तक जीवात्मा अपने मन को अपने काबु में ना लाए जब तक मन काबु में नहीं आएगा वो इंद्रियों को उनके विश्यों की और ही दोड़ाता रहेगा विश्यों उनको बुलाते हैं इंद्रियों उनकी तरफ भागती हैं और मन जीवात्मा की परवा किये बगैर रत को उस ओर लिये जाता है परन्त जब तुम स्वयम मन के आधीन न रहकर मन को अपने आधीन कर लोगे तो वही मन एक अच्छे सार्थी की तरह तुम्हारे शरीर रूपी रत को सीधे प्रभू के चर्णों में ले जाएगा यदि मन तुम्हारा स्वामी है और तुम उसके आधीन हो तो वो तुम्हें माया के बंधन में जकरता रहेगा और जब तुम मन पर काबू पालोगे और उसके स्वामी हो जाओगे तो वही मन तुम्हें मोक्ष के द्वार तक ले जाएगा हे मदसूदन ये कहना तो बहुत आसान है कि तुम मन पर काबू पालो मन के स्वामी बन जाओ परंतो यही तो सबसे दुशकर कार्य है हे केशव मन तो वाई की तरह चंचल है जिस प्रकार बहते हुई हवा पर काबू पाना असंभाव है इसी प्रकार इस चंचल मन को अपने आधीन करना अती दुशकर काम है हे अरजुन तुम्हारा यह कहना सत्य है कि मन अती चंचल है उसे अपने वश में करना बहुत मुश्किल है जिनार्दन असंभाव है नहीं अर्जुन मुश्किल अवश्य है परन्तु असंभव नहीं है तुम्हारा कहना है कि मन को वश्मे करने का कोई तरीका कोई साधन भी है अवश्य है क्या है वो तरीका मन को वश्मे करने के लिए उस पर दो तलवारों से प्रहार करना पड़ता है एक तलवार अभ्यास की है और दूसरी तलवार है वैराग्य की अभ्यास और वैराग्य हाँ अभ्यास और वैराग्य देखो अर्जुन अभ्यास का अर्थ है निरंतर अभ्यास मन को एक काम पर लगा दो वह वहां से भागेगा उसे पकड़ कर लाओ वो फिर भागेगा उसे फिर पकड़ो ऐसा बार बार करना पड़ेगा जैसे घोड़े का नोजाच शिशू एक शन के लिए इस्तिर नहीं रहता शन शन में इधर उधर फुदकता रहता है उसी प्रकार मन भी शन्चल में इधर उधर फुदकता रहता है एक चंचल घोड़े की तरह मन भी बड़ा चंचल होता है और ऐसे चंचल मन को काबू करना उतना ही कठेन है जैसे किसी मुझोर घोड़े को काबू करना ऐसे घोड़े को काबू करने के लिए सवार जितना जोर लगाता है घोड़ा उतना ही विरोत करता है और बार बार सवार को ही गिरा देता है परन्तु यदि सवार द्रन संकल्प हो तो अंद में वो सरकश घोड़े पर सवार हो जाता है बस फिर वही घोड़ा सवार के इशारे पर चलता है उसी प्रकार मन को भी नियंत्रन की रस्सी में बान कर बार बार अपने रास्ते पर लाया जाता है तो अंत में वो अपने स्वामी का कहना मानना शुरू कर देता है इसी को कहते हैं अभ्यास की तलवार चलाना जब अभ्यास की तलवार से ही मन ठीक रास्ते पर आ जाए फिर वह दूसरी वैरागी की तलवार की क्या आवशक्ता है उसकी आवशक्ता इसलिए है कि एक बार ठीक रास्ते पर आ जाने के बाद मन फिर से उल्टे रास्ते पर न चला जाए क्योंकि उल्टे रास्ते पर इंद और खीश सकती है इसलिए मन को ये समझने जरूरी है कि वो सारे विश्य भोग मिथ्या हैं असार हैं योग माया के द्वारा उत्पन्ध होने वाले मुह का भ्रह्म है मन जब इस सत्य को समझ लेगा तो उसे विश्यों से मोह नहीं रहेगा बलकि उससे वैराग्य हो जाएगा और यहीं वैराग्य की तलवार का काम है कि वो विश्यों के मोह को काटके मन को सन्यासी बना देती है कि एक एशव यह जो तुम वैराग्य की बात करते हो यह तो तभी आ सकता है जब प्राणी को आपकी इस बात पर विश्वास हो जाए कि यह सारा जगत वास्तों में मिथ्या है नश्वर है परंतु आपकी माया की प्रभाव से वो सत्य जान पड़ता है इस परम सत्य के मैं तुम्हें प्रदान कर रहा हूं तुम तो प्रदान कर रहे हो कृष्ण परंतु मेरा मन उसको ग्रहन क्यों नहीं कर रहा है क्योंकि अभी तक तुम मोह अब भ्रह्म के अंधकार से बाहर नहीं निकले इसलिए तुम उस ज्ञान को ग्रहन करने में असमर्थ हो